अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि अच्छे होंगे। सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी नए आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिले। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बेहतरीन CHIKEN PALAK WITH CREAMY style. इतना मज़े का, इतना लजीज कि आप खाएं और तारीफ़ें पाएँ। नहीं, आप खिलाएं और तारीफ़ें पाएँ, ये गलत बोल दिया मैंने। जब आप दावत पे बनाएंगे ना, यकीन मानिए लोग आपके दीवाने हो जाएंगे। इसके बहुत थोड़े से इंग्रेडिएंट्स हैं, बहुत चंद और बहुत झटपट रेडी होने वाली, यकीन जानिए। इस तो मैं आपको एक किलो का रेशो बताऊंगी, मगर मैंने अपने घर में आधा किलो के रेशो से इसको बनाया था और मैं हमें अमूमन बनाती हूँ। क्रीम है, प्याज, कसूरी मेथी, चिकन, ग्रीन चिली बड़ी और छोटी। मेरे पास बोनलेस चिकन थी तो मैंने बोनलेस लिया, आप हड्डी वाला भी ले सकते हैं। ये दही है आधा कप के, और ये अदरक लहसुन एक ही खाने का चम्मच, गरम मसाला, नमक, प्याज, चिकन, कसूरी मेथी, प्याज, चिकन, हरी मिर्च, दही, अदरक लहसुन, कसूरी मेथी, गरम मसाला, नमक। अब ये पैन में मैंने दो से तीन खाने चम्मच का ऑयल ऐड किया। इसको गर्म होने के बाद मैं इसमें ग्रीन चिलीज़ छोटी छोटी कट करके मैंने दो यूज़ की थी, आप चार कीजिएगा एक किलो में। ये इसको फिर मैं फ्राई करूँगी। जब ये फ्राई होने लगेगी तो इसके फिर मैं इसमें शामिल कर दूँगी पालक, जो मेरे पास यहाँ सामने कट करके रखी हुई बारीक। ये आधा किलो पालक है, मैं आपको एक किलो रेशो का बता रही हूँ, एक किलो पालक की रेशो का। अब इसको हम शामिल करेंगे। जब इस पालक का पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर हम इसे साइड में रख देंगे इस पैन को। इसमें मैं इंग्रेडिएंट्स आपको फिर बता देती हूँ। एक किलो का रेशो, दो अनियन स्लाइस, चिकन आपके मर्ज़ी के मुताबिक, हड्डी वाला हो या बोनलेस हो, पालक एक किलो, कसूरी मेथी दो खाने के चम्मच, गरम मसाला दो खाने का चम्मच, हरी मिर्च छोटी और बड़ी, छोटी में चा, चार यूज़ कीजिएगा, बड़ी सर्विंग के लिए कट करके, दही आधा कप, नमक और क्रीम एक कप से थोड़ा सा कम। टेस्ट आना चाहिए, मैं आपको आगे शो कर दूंगी कितना आपको इसमें शामिल करना है।
एक किलो में आधा कप की क्रीम काफ़ी होगी। अभी इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो आपको जल्द से जल्द मिले। अब देखिए मैंने पालक को साइड कर दिया। अब दूसरे पैन मैंने फ्लेम ऑन किया है। बहुत मज़े के बनता है, ये हमारी फैमिली रेसिपी है। अभी पास मेरे पास बोनलेस चिकन थी तो मैं बोनलेस पहले फ्राई कर रही हूँ। अगर आपके पास हड्डी वाली है तो आप पहले चिकन हड्डी वाली ऐड कीजिएगा ऑयल में। ये दो खाने की चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है। मेरे पास चिकन बोनलेस में थी तो मैं पहले फ्राई कर रही हूँ और इसे फिर मैं निकाल दूँगी क्योंकि बोनलेस टूट जाती। अगर आपके पास चिकन हड्डी वाली होगी तो उसे आप पैन से मत निकालिएगा, उसी के अंदर हम आगे जो इसके इंग्रेडिएंट्स हैं वो ऐड कर देंगे। जब इस ये फ्राई हो जाएगी मैं निकाल दूँगी क्योंकि बोनलेस है इसलिए। अगर मेरे पास हड्डी वाली होती तो मैं इसे पैन में ही रहने देती। ये देखिए ये फ्राई हो गई है। मेरे पास हड्डी वाली नहीं थी तो इसलिए मैंने इसको फ्राई करके निकाल दिया। अगर ये हड्डी वाली बोन के साथ होती तो मैं इसे पैन से नहीं निकालती, मैं इसी में ही आगे जो अपनी इंग्रेडिएंट्स हैं वो ऐड करती। अब इसी में हम अनियन यानी प्याज ऐड करेंगे स्लाइस और उसको ट्रांसपेरेंट करेंगे, यानी सॉफ्ट हो जाए, इसे कलर नहीं देना है, ब्राउन नहीं करना है। अब इसे मैं कुक कर रही हूँ। ये मेरी बहन की रेसिपी है और आज की नहीं, बहुत पुरानी है। आप कब जब खाएंगे और किसी को खिलाएंगे ना, कहेंगे ये रेस्टोरेंट में, मुझे नहीं लगता कि आपने कहीं खाई होगी। ये दो हज़ार या चार या तीन में मेरी सिस्टर ने बनाई थी, अपनी क्रिएटिविटी की थी। उस उस वक्त से हम आज तक ये खा रहे हैं। अभी देखिए ये ट्रांसपेरेंट हो गई है। अब इसमें मैंने अदरक लहसुन यानी जिंजर गार्लिक पेस्ट इसमें शामिल किया। अब इसे मैं और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी ताकि वो मसाला लगे नहीं, क्योंकि वो चिकन मैंने फ्राई करके निकाल ली थी इसलिए जल जाता है। अब इसे मैं कुक करूँगी अदरक लहसुन को अच्छी तरह से ताकि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो आने वाली जल्द से जल्द आपको मिले। आप मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए, फीडबैक दीजिए, शेयर कीजिए।
अभी इतनी पुरानी रेसिपी है, जब चैनल स्टार्ट किया तभी शेयर कर सकती थी। अब जब आप बनाएंगे आपको ख़ुद हैरानी होगी, आपने ख़ुद बनाया, इतने मज़े का होता है। अभी चिकन फ्राई की थी, मैंने चिकन शामिल कर ली। पहले प्याज फ्राई किए, फिर इसमें अदरक लहसुन को कुक किया, फिर इसमें चिकन ऐड किया। मेरे पास चिकन हड्डी वाली नहीं थी इसलिए मैंने इसे अलग कर दिया था। अगर आपके पास चिकन हड्डी वाली है तो आप इसी में रहने दीजिएगा। अभी मैंने नमक शामिल किया हाफ़ टी स्पून, क्योंकि पालक में ऑलरेडी नमक होता है। अब इसको मैं मिक्स करके कुक करूँगी। अब इसमें मैं दही शामिल करूँगी बीट करके आधा कप। अगर एक किलो है तो आप एक किलो में एक कप दही ऐड कीजिएगा, क्योंकि इसमें दही का ही ज़्यादा इस्तेमाल है। ये पैन से मैंने इसलिए अलग किया क्योंकि यहाँ दही अगर फ्लेम ऑन है और इसमें ऐड कर दें तो वो फट जाती है, इसलिए मैंने हटा दी। पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता है, तो आप उसको फ्लेम पे ही ऐड कर दीजिएगा, कोई मसला वाली बात नहीं है। आवाज़ मेरी अच्छी नहीं है, बड़ी मुश्किल से मैंने ठीक की है, तो मैं आज रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। कल ही कर सकती थी रिकॉर्डिंग, मगर नेट बिल्कुल बंद हो गया था, हमारी एरिया का अपडेटिंग चल रही थी। अभी मैंने कसूरी मेथी ऐड की है खाने का चम्मच। आपके पास एक किलो का रेशो होगा तो आप दो खाने के चम्मच ऐड कीजिएगा। अब मैं इसे मिक्स करके कुक करूँगी पाँच से छः मिनट कवर करके, ताकि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए। जब आप इसे दावत में बनाएंगे, अपने घर में आम डेली रूटीन में लंच या डिनर में इसे बनाएंगे ना, यकीन जाने बाहर वाले तो आपको बाद में दावत की तारीफ़ें पुल बनेंगे, आपके घर वाले पहले आपकी तारीफ़ों के पुल बनेंगे। इतना मज़े का, इतना लजीज बनता है ये। और मुश्किल से इसके तीन तीन इंग्रेडिएंट्स हैं, स्पाइस, इसके गरम मसाले और ग्रीन चिलीज़। अब ये देखिए ऑयल सेपरेट हो गया, नज़र आ रहा है आपको। पानी, दही का जो पानी है वो खुश्क हो गया। अब मैं इसे दो तीन मिनट और भूनूंगी। इसके बाद हम इसमें शामिल करेंगे पालक, जो हमने साइड में कुक करके रखी हुई है। प्याज ब्राउन की, पहले हमने इसमें चिकन ऐड की, चिकन को हमने आ, हल्का सा कलर चेंज कर लिया, उसमें प्याज ऐड की, प्याज लाइट सॉफ्ट हो गई, इसमें अदरक लहसुन, फिर दही, कसूरी मेथी, नमक, इसको डाल के भूना, पाँच से छः मिनट कुक किया, ऑयल सेपरेट हो गया। उसमें फिर हमने ये पालक हम शामिल कर रहे हैं। आधा किलो पालक थी तो मेरी थोड़ा फ्राई होके श्रिंक यानी थोड़ी सी रह जाती है। एक किलो यूज़ कीजिएगा क्योंकि आपके घर के मेंबर ज़्यादा होंगे इसलिए। अब मैंने इसमें पालक ऐड करने करने के बाद मैं इसे भूनूंगी अच्छी तरीके से।
इसको भूनने के बाद अच्छे तरीके से पाँच से छः मिनट मैंने इसे भूना था और फिर दो तीन मिनट के लिए मैं इसे कुक कवर करके पकाऊंगी। दो से तीन मिनट के लिए इसे आप कुक कीजिएगा कवर करके। अभी मैं आपके सामने ये भूनती हुई दिख रही हूँ। बहुत मज़े का, बहुत टेस्टी बनता है, बहुत झटपट तैयार होने वाला। इसमें कोई मेहनत नहीं है सिवाय पालक की कटिंग के, बस। पालक को वॉश करना और उसकी कटिंग करना, बाकी कोई इसमें ना इतने मसाले हैं ना कुछ। और ले इतने मज़े का बनता है कि मेरा छोटा सा बेटा उसको भी बहुत पसंद आया, उसने भी खाया। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मेरी बहन की रेसिपी है और बहुत ज़माने से बना रही है, अपनी क्रिएटिविटी है, उनका ही मेथड है ये सारे जो मसाले हैं सब उन्होंने ही सोच के इसमें ऐड किए थे और उन्होंने ही कुक किया था इसे। तो ये अब इसे मैं कवर करके कुक करूँगी और फिर इसमें बस आखिरी दो स्पाइस मसाले हैं जो हमारे इंग्रेडिएंट्स सॉरी वो इसमें शामिल होंगे। ये देखिए, अब इसे कुक करके मैं, ये हो गया दो से तीन मिनट। ऑयल आपका सेपरेट होगा, नज़र आ रहा होगा। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी क्योंकि मुझे थोड़ी सी ग्रेवी चाहिए। आप भी इस प्रोस, इस प्रोसेस पे इस टाइम आप पानी ऐड कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। मुझे चाहिए था इसलिए मैंने पानी थोड़ा सा शामिल किया। यही इसकी शक्ल होनी चाहिए, इतना ही पानी ऐड होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। अब इसमें मैं गरम मसाला ऐड करूँगी वन टेबल स्पून, एक खाने का चम्मच। इसको इसके बाद मैं इसमें ये जो बड़े साइज़ की हरी मिर्च मेरे पास थी, एक ग्रीन चिली आप वहाँ पे आती है बड़े साइज़ की मोटी वाली, आप वो भी ऐड कर सकते हैं कट करके या ऐसी ही उसमें ऐड करके कुक कर सकते हैं। अब मैं इसमें दो तीन मिनट इसे मिक्स करूँगी, पानी को ज़रा कुक करूँगी ताकि पानी का इसमें एब्ज़ॉर्ब हो जाए और ये ग्रेवी और एक ऑयल जो शक्ल होती जो रिज़ल्ट है वो सामने आ जाए। अब इसके बाद सबसे लास्ट इंग्रेडिएंट्स हैं क्रीम। ये क्रीम मैं ऐड शामिल कर रही हूँ।
ये देखिए, ये वन फोर्थ से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने ऐड किए। अगर आप ऐड करेंगे एक किलो के रेशो में तो एक कप ऐड होगी। मेजरमेंट का जो एक कप होता है वो, चाय का एक कप नहीं, मेजरमेंट का एक कप, वो ऐड कीजिएगा। और बस दो मिनट के लिए इसे स्टीम दीजिएगा। बस फिर आप फ्लेम ऑफ कर दीजिएगा, यानी चूल्हा बंद और चूल्हे से साइड। ये देखें कितनी मज़ेदार तैयार हुई है। ये मैंने रेड चिली सर्विंग के लिए रख दी थी ताकि ये प्रेजेंटेशन में अच्छी लगे। वैसे मैंने इसमें इसका कोई यूज़ नहीं था। और इसको ट्राई कीजिए अपने घर में, अपने घर वालों से तारीफ़ें पाइए, अपना ख्याल रखिएगा और इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो जल्द से जल्द आपको मिले। इंतहाई मज़ेदार, इंतहाई टेस्टी। जब आप इसे बनाएंगे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।